Welcome back our YouTube channel online study pointrun. आज के इस वीडियो लेक्चर ट्वेल्व का ये जो है पार्ट फोर लेकर आए हम, जो कि हम सीरीज हमारी चल रही है टॉप थर्टी क्वेश्चन सीरीज। तो ये जो सीरीज है बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है, इससे बाहर आपका क्वेश्चन नहीं जाएगा, ठीक है। तो हमने जो है इसके प्रीवियस वीडियो में थर्टीन क्वेश्चंस कर लिए थे। आज जो है हम बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस करेंगे, लगभग जो है एट से नाइन क्वेश्चन इसी वीडियो के माध्यम से करेंगे। बस तीन वीडियो और आएंगे, तीन वीडियो और आएंगे इस चैप्टर से हमारा। कौन कौन सा, एक आएगा सिलेंड्रिकल में जो इक्वेशंस ऑफ कंटिन्यूटी, एक सिमेट्री जो फॉर्म होती है तीनों में वो आएंगी, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो बस इतना ही आएगा, बस चैप्टर हमारा जो समाप्त हो जाएगा। एक एमसीक्यू का बना देंगे, जो कि हमारे एमसीक्यू क्वेश्चंस भी आते हैं, है ना। आइए देखते हैं फिर क्वेश्चंस क्या कहते हैं। देखिए जो सिंपल क्वेश्चन है लेकिन आते हैं, तो हमने क्या किया है उनको इस प्रकार से पहले से नोट कर लिए ताकि जो है जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस हो जाएं। देखिए क्या कहता है, velocity distribution is Q, Q इस प्रकार से दिया गया है, ठीक है। Where A B C are constant है आपके, then find acceleration and vorticity components. तो आपको क्या निकालना है, सबसे पहले निकालना एक्सीलरेशन। तो आप ये जल्दी जल्दबाजी में ये मत कर दीजिएगा कि यहाँ पे बताऊंगा क्या नहीं करना है। सबसे पहले तो आप कंपेयरिंग कराएंगे तो यू का मान इतना आ जाएगा, बी का मान इतना आ जाएगा और डब्ल्यू का मान इतना आ जाएगा। अब ये ना कर दीजिएगा तुरंत, आप क्या करें, जैसे एक्स के सापेक्ष ए एक्स के सापेक्ष निकालना है, मीन्स हमें कैसे त्वरण निकालना है, ए एक्स के सापेक्ष निकालना है, तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा क्या, ए एक्स, ठीक है। ए एक्स मतलब इसका डिफ्रेंसिएशन ऐसे हम डायरेक्ट कर दें, डेल यू डेल टी या डी यू डी टी, ऐसा डायरेक्ट नहीं करना, नहीं तो आपका आंसर नहीं आएगा और फिर गड़बड़ हो जाएगा। क्योंकि आपका ये जो बनता है, हम पढ़ रहे हैं फ्लड, फ्लड में, आपने वहाँ पर पढ़ा होगा इसका सूत्र क्या होता है। सबसे पहले तो आपका डी डी टी होता है, ये वाला फंक्शन इस प्रकार से डिफाइंड होता है जी, ठीक है। अब हमें जैसे त्वरण निकालना है तो इसमें क्या लग जाएगा, क्यू लग जाएगा, क्यू यानी कि इसमें आप हम क्या लगा देंगे, क्यू लग जाएगा इसमें सभी। अभी तो देखो सबसे पहले आपका ये फॉर्मूला होता है डी डी टी का, यहाँ पर समझ लीजिए पहले। देखिए आपका फॉर्मूला होता है त्वरण का, ये वेक्टर फॉर्म में कह दीजिए क्या होता है, डी डी टी मतलब कम ये वाला डिफ्रेंसिएशन होता है, और यहाँ पर होता है आपका क्यू वेक्टर, ठीक है। ये की जो, जो आपका इतना होता है, और ये डिफाइंड, और ये डी डी टी डिफाइंड कैसे होता है इस रूप में, यदि इसको हम तोड़ दें तो कैसा बन जाएगा, आप इसको इस प्रकार से बन जाएगा हमारा। तो यानी हमारा ये कैसे बनेगा, यानी डी डी टी बराबर कैसे बन जाएगा इस प्रकार से, फिर इसके अंदर क्या हो जाएगा, क्यू का मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ऐसा है, इसलिए ध्यान दीजिएगा, आप इतना कर लेंगे। अभी एक और एक दो क्वेश्चन और आएंगे आपको ऐसे ही, ठीक है। तो हमने क्या किया, लेट कर लिया acceleration A one I cap, A two J cap और ए थ्री के कैप। जैसे हमें ए वन निकालना है तो इसका मतलब क्या हुआ, D U D T, D U D T. तो D D D D T आपका कितना है, इतना वाला, इतना ये टर्म्स इतना, और उसके मल्टीप्लाई में क्या करा देंगे यू का। इसी प्रकार ए टू कितना हो जाएगा, ए मतलब D D T V, A three D D T W. तो जी इस प्रकार से कर लिया हमने। तो देखिए हमने क्या किया, ए वन निकाला तो हमने जी तो अपना पूरा डी डी टी लिख लिया और बाहर क्या लिख दिया यू. अब जी यू का मान हम रख देंगे, क्या है यू का मान, जी है, बस डिफ्रेंसिएशन करा देंगे। जैसे इसको आगे देखेंगे हम तो देखिए हमने रखा यहाँ पर, देखो डिफ्रेंसिएशन इसका कराते गए है कि नहीं है, टी का कराया तो क्या बन गया हमारा, यहाँ से देखो अंदर गुणा करा दिया यू का, फिर देखो टी का कराया तो इतना आ गया। इसी प्रकार जी एक्स के सापेक्ष कराया तो इसका देखो टू एक्स हो जाएगा, तो यानी इतना मतलब इस प्रकार से इसका जो है डिफ्रेंसिएशन हमने कर दिया। यहाँ जीरो क्या होगा, क्योंकि हम जेड के सापेक्ष कर रहे हैं और इसमें जेड कहीं पर भी नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा जो इक्वेशन यानी ए वन हमने निकाल लिया जी। इसी प्रकार से ए टू निकालना है तो हमारा डी डी टी इस प्रकार से जी डिफाइंड हो गया, डी डी टी जी हो गया, और हमने यहाँ पर वी का मान रख दिया जो वी होता है, बस इसको हमने हल किया तो वैसे ही तो हमारा ये भी आ गया है, है ना। एंड आपका ए थ्री निकालना पड़ेगा तो डी डब्ल्यू डी टी होता है और डी डी टी के इस प्रकार से डिफाइंड होता है इस प्रकार से, और हमारा डब्ल्यू है तो डब्ल्यू का मान क्या रख देंगे सी जेड टी स्क्वायर, बस रख देंगे और डिफ्रेंसिएशन कर लेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा जी इक्वेशन नंबर चार। ये तीनों हमारे ये रूप निकल आए हैं, तो हम यहाँ से क्या कह सकते हैं, तो हम ये तीनों मान रख देंगे। ए वेक्टर जो हमने माना था तो यहाँ से ए वेक्टर, ठीक है, तो इस प्रकार से ये जो है हमने ये कर लिया, ठीक है ना। टू फाइंड वाइटोसिटी वेक्टर हमें निकालना है, इसके लिए पहले हमने वाइटोसिटी वेक्टर क्या होता है ये सभी डिफाइंड आपको कर दिए हैं। आप जानते हैं वाइटोसिटी वेक्टर डब्ल्यू बराबर होता है कर्ल क्यू वेक्टर, क्या होता है कर्ल क्यू वेक्टर। तो हमने क्या किया, कर्ल को किस प्रकार से करते हैं, हमारा कर्ल होता है हमारा ये मतलब इस प्रकार से क्रॉस क्यू वेक्टर। क्रॉस के लिए हम क्या कहते हैं, डिटर्मिनेट सॉल्व करते हैं, तो आई जे के गुणांक कर दिए, पहले डेल के गुणांक रख लिए, del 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 x del del y del del z, ठीक है। फिर हमने क्यू वेक्टर की जो थी हमारा यू रख दिया, वी रख दिया और डब्लू रख दिया। अब इसका हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। देखो इसका ऐसे गया, छोड़ देंगे, इसका इसके साथ मतलब वाई के सापेक्ष कराएंगे, देख रहे हैं यहाँ इसका डिफरेंशिएशन इसके सापेक्ष होगा, तो यहाँ तो वाई है नहीं है इसलिए यहाँ जीरो हो गया। और फिर हमने क्या किया, इसका यहाँ कराएंगे तो देखो जेड के सापेक्ष हमारा होगा तो क्या आ जाएगा यहाँ से, यहाँ आप देखेंगे जेड के सापेक्ष तो हमारा सिंपली क्या हो जाएगा, देख रहे हैं जेड का वन हो जाएगा तो बचेगा क्या, माइनस बी स्क्वायर टी। इसी प्रकार से सबका कर देंगे तो हमारा डब्लू निकल आया, ठीक है, ठीक है। तो ये तो निकल आया हमारा वाइटोसिटी वेक्टर डब्लू वेक्टर, ठीक है। लेकिन आपको उसमें वाइटोसिटी कंपोनेंट्स भी दिए हैं, तो आप क्या करेंगे, तुलना करा देंगे। तो देखो एक जी आपका ये वाला हो जाएगा, एक आपका ये हो गया कंपोनेंट्स, एक जी हो गया, तो तीनों दिशाओं में आपके तीनों कंपोनेंट्स निकल आए। तो इस प्रकार से हम जो है सॉल्व करते हैं, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है, इसको हम देखते हैं फिर अगला। हाँ क्वेश्चन नंबर जो है फिफ्टीन देख लीजिए। ये वाला क्वेश्चन जो देखा जाए तो सिंपल है, बस इसमें देखिए क्या कह रहा है, test whether the motion specified by Q vector इस प्रकार से डिफाइंड है, ठीक है, जहाँ के क्या है कांस्टेंट है, is a possible motion for an incompressible fluid. If मतलब हमें जो है पहले पॉसिबल सिद्ध करना, उसके लिए जो इक्वेशंस होती है वो लेकर चलेंगे, ठीक है। इफ सो यदि डिटरमिन डिटरमाइन और साथ में हमें ज्ञात करना है the equations of stream lines, यानी हमें स्ट्रीम लाइंस भी निकाल ली हैं। Also tell whether the motion is of the potential kind potential kind phi, मतलब ये है ना, है ना, हमें इसमें क्या निकालना है, पोटेंशियल भी वेलोसिटी निकालनी है, डिटरमाइन द वेलोसिटी पोटेंशियल, है ना। तो ये तीनों चीज़ें हमें क्या करना पड़ेंगी, फाइंड करना है। तो सबसे पहले तो आपको जो क्यू दिया गया है तो क्यू हमने ऐसा लिख लिया। अब हम क्या करेंगे, इसकी आई मतलब अलग अलग भाग कर दें तो गुणांक लिख लेंगे इस प्रकार से, और कंपेयरिंग कराएँगे तो यू वी डब्ल्यू निकल आया। और जब यू वी डब्ल्यू किस प्रकार से लिखे रहते हैं, हाँ आपकी नज़र यहाँ पड़ रही होगी, कल हमारे यहाँ पर वोटिंग थी इसलिए ये उंगली ऐसी है हमारी, ठीक है। देखिए यू वी डब्ल्यू, ठीक है। अब ये है आपका, तो यहाँ पर देखिएगा निकल आए तो आपको क्या निकाल ली यहाँ पर, इनकम्प्रेसिबल पहले दिखाना यानी पॉसिबल फ्लड। तो हमने इक्वेशंस क्या होती है, ये होती है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, अब डिफ्रेंसिएशन करना पड़ेगा यू का विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो एक्स के सापेक्ष करेंगे तो ये तो अपना वाई है तो इसको अलग रखेंगे, ये ऊपर जाएगा तो माइनस आएगा तो माइनस रख दिया, और एक्स का होगा तो टू एक्स स्क्वायर होगा तो टू एक्स बटे में हमारा इसकी पावर एक बढ़ जाएगी। इसी प्रकार से वाई के सापेक्ष किया, इसको हल कर देंगे। देखो देख रहे हैं ये पूरे जे का ये भी एक्स है, जी देख रहे हैं ये प्लस का ये माइनस का तो कट जाएगा, जीरो बराबर जीरो। तो हेंस कह सकते हैं इक्वेशन ऑफ द कंटिन्यूटी क्या हो रही है, सेटिस्फाई हो रही है, यानी कि हमारा जो फ्लड है वो पॉसिबल है। तो इतना तो हमने कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आगे अब हमें क्या दिखाना है, अब हमें दिखाना है कि जो हमारा उसमें डी फाई आता है कि नहीं आता। तो इसके लिए पहले हम जो है जी दूसरा हमें क्या दिखाना था, stream line are given by. तो स्ट्रीम लाइन आप जानते हैं क्या होता है, D D X D Y D D Y D V और डी जेड, जेड चूँकि जीरो है इसलिए जेड क्या हो गया इस प्रकार से, ठीक है। अब हमने क्या किया, यू का मान रख दिया तो ये रख दिया, और वी का मान रख दिया ऐसे रख दिया। अब हम क्या करेंगे, देख सकते हैं जो कट रहा कट कर देंगे, देख लीजिए पूरा कट रहा है, के से स्क्वायर के स्क्वायर कट रहा है, तो हमारी इक्वेशन इस प्रकार से बनेगी, ठीक है। और डी जेड हमारा देख सकते हैं, यदि हम फिर हम कर ले लेंगे इस इसको लेंगे तो जे इसको जाएगा तो जीरो कर देगा, तो यानी ऐसा कर लीजिए जी हमने लिया है कौन सा, फर्स्ट एंड सेकंड मेंबर के द्वारा, और जी हमने लिया फर्स्ट एंड थर्ड मेंबर के द्वारा, यही तो तरीका होता है।
भैया में क्या ही रहने यार गया ब्याह कहीं का है रहते क्या ही मैं पहले बना लो अपने मोड़ के मोड़ते हैं अब जाऊँ
तो यहाँ डी जेड बराबर जीरो आ जाएगा और इसका हम समाकलन कर देंगे तो जेड बराबर सी डैश हो गया। और यहाँ देखिए इसका कराया तो एक्स स्क्वायर बटे दो वाई स्क्वायर बटे दो बराबर सी, फिर हमने इसको दो से यहाँ कर दिया तो टू सी आया। अब ये थोड़ा देखने में अजीब लग रहा है आपको एक सर्किल टाइप का यदि दिखाने के लिए कहा है तो इस, इस बार कांस्टेंट के बराबर हमने मान लिया ई स्क्वायर।
तो बुला लो मैं तुम बना लो खाना खा लो सब कर लो।
तो यहाँ से कह सकते हैं कि स्ट्रीम लाइंस आर क्या होंगी, सर्किल्स होंगी, हुज सेंटर क्या होगा देख सकते हैं इसमें जेड तो है नहीं है, और जेड नहीं होता है तो वो जीरो पे होता है, मतलब जिसका जो सेंटर किस पर होगा जेड एक्सेस पे, ठीक है। अगला है टू टेस्ट, हमें क्या निकालना था, वेलोसिटी पोटेंशियल निकालना था। तो क्या होता है formula, D minus D phi बराबर U D X V D Y W D Z. तो हमने डी माइनस का अंदर गुणा कर दिया और यू और वी के मान रख दिए, क्योंकि ये तो जेड जीरो है तो इसलिए ये जीरो हो जाएगा, इतना आ गया। अब इसको आपको तो थोड़ा सा है ना इसके माइनस के मल्टीप्लाई और कर देना है, तो देखते हैं आगे, ठीक है। तो आगे देखिए डी फाई, तो डी फाई बराबर के स्क्वायर। अब इस फॉर्म में आप जानेंगे, इस फॉर्म में है मान लिया इसमें, क्योंकि हमें पहले एग्जैक्ट दिखाएंगे तो उससे जरूर जल्दी लग जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो एम बराबर हम देखेंगे एम की जगह पर जैसे के स्क्वायर बाहर कर लिया तो एम है यहाँ पर, तो एम एम डी एक्स, तो के स्क्वायर को अलग कर दिया, जो एम की जगह पर कितना लिखा है आपका, इतना लिखा हुआ है जी टर्म, तो एम की मान ये हो गया और एक्स का मान क्या हो जाएगा जे चिन्ह सहित, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा आ गया क्या, एम की वैल्यू इतनी आ गई और एन की वैल्यू जी आ गई। अब एग्जैक्ट दिखाने के लिए क्या करते हैं, एम का वाई के सापेक्ष डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो इतना आ जाएगा और डेल एन एक्स के सापेक्ष करेंगे तो हमारा इतना आ जाएगा। देख रहे हैं दोनों कैसे हैं, सेम है। तो यहाँ पर कह सकते हैं hence M D X N plus N D Y is कैसे हैं, एग्जैक्ट है, ठीक है, ठीक है, इतना समझ गए आप, कोई दिक्कत तो है नहीं है। चलिए आगे बढ़ेंगे। तो देखिए इसमें क्या होता है, इसमें खाली एक पद बचता है, जो दूसरा होता है डी वाई के सापेक्ष जीरो हो जाता है, जी इसका तरीका होता है। तो फाइव बराबर ये इतना आ जाएगा आपका, ठीक है। बस इसका आपको इंटीग्रेशन कर देना, देख सकते हैं X square plus Y square जी किसका हो जाएगा, टेन इनवर्स एक्स बटे वाई और वन अपॉन वाई भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो हमारा हो गया किसका, इतने का समाकलन जी हो गया। ये तो कांस्टेंट माने जाए क्योंकि एक्स के सापेक्ष कर रहे हैं हम, ठीक है। तो इतना आ जाएगा और बस इतना आपने ले लिया, तो यही हमारा क्या निकल गया है, फाई निकल के आ गया है, ठीक है, समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। अच्छा सवाल है, सिंपल सवाल है, देखेंगे क्या कह रहा है। हर टाइप का क्वेश्चन आपको मैंने करा दिया है। The velocity vector in the flow fluid is given by Q vector, इस प्रकार से जहां A B C are non constant है। Determine the equation of the vertex line. हमें क्या निकालनी है, वर्टेक्स लाइन निकालिए। तो सबसे पहले तो हमें वर्टेक्स वेक्टर निकालना पड़ेगा, है ना। वर्टिसिटी वेक्टर निकालने के लिए हम क्या करेंगे, मान लिया कि डब्लू बराबर ये होता है, ठीक है। तो डब्लू बराबर आपने अभी जस्ट आपने लगाया था पहला सवाल, उसमें कर्ल क्यू वेक्टर बराबर में हमने ये रखा हो, इसका मल्टीप्लिकेशन कर देना है, ठीक है। तो जी हमारे इस प्रकार से जी आएंगे हमारे, ठीक है।
जब जी इतने आ गए हमारे, कैसे आएँगे देखो, आई के सापेक्ष करें तो वाई ये छोड़ेंगे, इसका इसके साथ कराएँगे, देखो वाई के सापेक्ष हो तो सिर्फ इसका सी आएगा, ये जीरो हो जाएगा, तो वो हमने लिखा सी। फिर हम क्या करेंगे, फिर इसका करेंगे तो माइनस माइनस सी आएगा और सूत्र में रहता है माइनस तो माइनस माइनस प्लस, तो इस प्रकार से जी हमारे आ जाएँगे। अब देखिए जी डब्लू का मान हमने यहाँ रख दिया, तो यहाँ से हमारे जी ओमेगा एक्स, ओमेगा वाई और ओमेगा जेड निकल आए। और आप जानते हैं वर्टेक्स लाइन क्या होती हैं आपकी, ये होती हैं D D X omega X बराबर D D Y omega Y. इस प्रकार से जी हमारे वैल्यू रख दी है, बस इसका हमने समाकलन कर दिया फर्स्ट एंड सेकंड और फर्स्ट एंड थर्ड लेकर के, या फिर आप तीनों भी निकाल सकते हैं, मतलब क्या इसको और इसको लेकर के, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। इतना आपको सिक्सटीन नंबर समझ में आ गया होगा, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर आप देखेंगे सेवनटीन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखेंगे, सो डेट ये वाला क्वेश्चन हमने जस्ट कराया इसके प्रीवियस में, उसमें अंतर क्या था, बस यहाँ पर जो है माइनस आ गया था, कुछ कांस्टेंट, मतलब कांस्टेंट चाहे कुछ भी आ जाए, लगाना बिल्कुल सेम टू सेम वही है, वही आपको जो है छाप देना जो हमने जो है बताया है इसके प्रीवियस वीडियो में, ठीक है। तो ये तो आपको बन जाएगा जी, आपके लिए मैं दे रहा हूँ, ठीक है। इसमें क्या करेंगे, सबसे पहला काम क्या है, आप सबसे पहले आप, क्योंकि इसमें कौन सी कंडीशन दी है, सरफेस मतलब वाली कंडीशन दी है, तो सबसे पहले आप इसको एफ के बराबर मानेंगे, कैसा, एक्स वाई जेड, ठीक है, एंड टी बराबर, इसको आप जो है ऐसे लिख लेंगे एक्स स्क्वायर बटे A square tan square T, ठीक है, प्लस वाई स्क्वायर बटे में B square cot square T, ठीक है, और माइनस का वन टी बराबर में जीरो, समीकरण एक दे देना। इसी प्रकार से आप जो होता है सरफेस बाउंड्री का क्या होता है फॉर्मूला, आप होता है जी, होता है U del F del T del X sorry, ठीक है, फिर आपका B del F del Y, फिर यहाँ से W del F del Z, ठीक है, और फिर आपका क्या हो जाएगा यहाँ से डेल एफ डेल टी बराबर में जीरो। तो ये अपना होता है, ये कंडीशन इसको दो कह दीजिएगा, इसमें यू का मान रख दीजिएगा, बी का मान रख दीजिएगा, नहीं रखना है क्योंकि यू और बी के रूप में तो ही निकाला जाता ना, मैंने आपको ये निकाला, तो इसके लिए आपको ये इसका मान रखेंगे, इसका मान रखेंगे, इसका और इसका, तो मतलब एफ जो है आपका एक्स के सापेक्ष डिफ्रेंसिएशन करेंगे, वाई के सापेक्ष करेंगे और जेड के सापेक्ष, चूँकि मैं करवा दिया है तो इसलिए मैंने जो है नहीं, फिर आप जो मान रख देना, फिर इसको यू और वी और डब्ल्यू के फॉर्म में इसको निकाल लीजिएगा, आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। अगला सवाल लीजिए eighteen, the velocity, velocity field at a point is given by Q, मतलब इसमें देखो क्यू दिया गया है तो आपको सब लाइन निकालनी है, पथ लाइन और स्ट्रीम लाइन। मैंने इसकी प्रीवियस वीडियो में बहुत निकलवाई है पथ लाइन और स्ट्रीम लाइन कैसे निकालते हैं। बस आपका क्यू जो दिया गया वो कोऑर्डिनेट रूप में दिया गया, तो जी आपका यू हो गया, जी आपका वी हो गया और जी डब्ल्यू, जी आपको दिए गए हैं, तो आप आसानी से इसका इंटीग्रेशन भी कर लेंगे, आसानी से निकाल लेंगे स्ट्रीम लाइन। ये आपके लिए भी होमवर्क है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो भी हो देखते हैं।
ठीक है, अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या कहता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है हमारा, show that in the motion of a fluid into two dimension if the if the current coordinate x और वाई है are inexpressible in terms of initial coordinate A A B and the time, then the motion is a irrational if यदि, मतलब हमें ये सिद्ध करना है कि यदि हमारा इरेशनल यदि है तो वो ये जो कंडीशंस है वो जीरो के बराबर होगा, यानी ऐसे हमें सिद्ध करना है। ठीक है, तो यहाँ पर समझिए क्या कहता है, देखिए आपको सिद्ध करना है इन फ्लड ऑफ मतलब क्या, मोशन ऑफ फ्लड यानी तरल के द्रव में इन टू डायमेंशनल, टू डायमेंशनल में, ठीक है, जिसके करंट कोऑर्डिनेट ये हैं और उसके जो प्रारंभ के दे दिए क्या, ए और बी, क्या दे दिए, ए और बी। तो मतलब हमारा सीधा सा है, आप देख रहे हैं डिफ्रेंसिएशन ए और बी के सापेक्ष हो रहा है, तो मान के चलिए कि हमारा ए और के सापेक्ष करेंगे। ठीक है, इतना समझ गए। चलिए आगे बढ़ेंगे, देख सकते हैं लेट यू और B be the velocity components हमने मान लिए। ठीक है, अब देखिए एक्स, एक्स डैश जब आप टी के सापेक्ष करेंगे डिफ्रेंसिएशन, यहाँ कहने का मतलब एक्स डैश लिखा तो जी आपका मतलब मान लिया यू है और जो वाई डैश है इसको मान लिया आपने बी। ठीक है, थोड़ी देर के लिए इतना समझ गए। अब देखिए आपका जब ए के सापेक्ष आप डिफ्रेंसिएशन करेंगे, जब यू का ए के सापेक्ष, जब यू चूंकि आपका फंक्शन है किस किस का, एक्स का है और वाई का भी है, मतलब सॉरी एक्स का भी है और वाई का भी है, तो जब दो रूप का फंक्शन होता है और आपको एक हिसाब से डिफ्रेंसिएशन कराते हैं, कंप्लीट डिफ्रेंसिएशन, तो कैसे कराते हैं, तो आप कराते हैं जो फंक्शन होता है वो आता है del del u del x और डेल एक्स, और जिसके सापेक्ष होता है बटे में वो आ जाता है। ठीक है, इसी प्रकार से del u del y del del u फिर मतलब डेल वाई फिर डेल ए, तो ये कंडीशन ये बन गई। इसी प्रकार से यदि बी का बनाना चाहें अपन तो क्या आएगा, जहाँ जहाँ ए है तो बी वहाँ बी आ जाएगा। कैसे, देखिए कैसे, तो डेल यू यहाँ पर क्या हो जाएगा, डेल एक्स, यहाँ पर del u del v del v, इसी प्रकार से प्लस यहाँ पर डेल वाई बटे में डेल सॉरी डेल यू, यहाँ यू, फिर हमारा हो जाएगा del y into del y बटे में डेल we. इस प्रकार से ये बन गया। और यदि हम बी के लिए बनाना चाहें कैसा, डेल we और डेल ए, तो बस बी रिप्लेस कर देना है। तो हमने क्या किया, एल एच एस साइड ले लेना है आपको, क्या ले लेना है, एल एच एस साइड। और देखिए इस रूप में आपको जानते हैं ये रूप किसका होता है, ये जेकोबियन के रूप में हम इसको डिनोट कर सकते हैं। जेकोबियन कैसे, देखिए कैसे रखने का तरीका समझ लीजिए। ये जो ए है मतलब जेकोबियन आपने पढ़ा होगा, तो इस जो ए होता है इन पहले ए का इन दोनों के सापेक्ष डिफ्रेंसिएशन लिखते हैं सबसे ऊपर। ठीक है, तो हमने लिखा देखो del u del a, del u del u फिर डेल यहाँ पर क्या है वी। ठीक है जी, हो गया। इसी प्रकार से अब हम एक्स में रखेंगे तो कैसा, del x del a, del x del v, ठीक है ना। इसी प्रकार से इसको हमने कर दिया ये, फिर हमने क्या किया, इसका डिटर्मिनेट सॉल्व किया, इसको यहाँ इसको यहाँ, तो ऐसे ही आ गया।
ठीक है। अब देखिए यहाँ बहुत समझने वाली बात है, यहाँ पर जहाँ पर देख रहे हैं डेल यू डेल ए बना, इसकी वैल्यू अभी जस्ट हमने देखो ये निकाल के रखी है, डेल यू डेल वी की रखी है, इसी प्रकार से बी की निकाल लेंगे, है ना। तो चार वैल्यू आपको सब्स्टिट्यूट कर देंगे, करनी पड़ेंगी। तो कैसे, देखिए तो हमने इसको ज्यों का त्यों रखा, अब हमने रखा del U del X del X del U, मतलब जी हमने किसकी वैल्यू रख दी जी, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ पर क्या बना, डेल वी डेल ए, तो डेल वी डेल ए कैसे बन जाएगा आपका जी, नहीं ये वाला del U del V, del U del V की जी आपने जी निकाल के रख ली, तो जी रख दिया आपने। अब आपको रखना है डेल वी डेल ए, तो बिल्कुल सेम टू सेम ऐसे ऐसे ही रखना है, बस यहाँ पर वी आपको ले लेना है, तो वो भी आप रखे, चूँकि यहाँ जगह नहीं थी इसलिए आप जो है इसको इस साइड में देखेंगे, ठीक है, इस साइड देखिए तो डेल यू डेल वाई हमने ये उसकी वैल्यू रख दी और यहाँ पर भी वी के लिए रूप में रख दिया आपने वैल्यू, ठीक है। इतना आप करने के पश्चात अब आपको जो पद कट रहे होंगे तो उन पद को काट देना है। तो कैसे कटेंगे देखो मैं बताता हूँ। देखिए कुछ नहीं, आपको सिंपल न्यूमेरिकल थी इसलिए हमने जो है ली है जल्दी जल्दी, ठीक है। देखिए कैसे क्या करना है, देखिए जो आपका पहला पद देख रहे हैं del U del X del X del A और डेल एक्स डेल वी, तो ये वाला पद देखिए जी जरा देखिए, और del X del A del U देखो सेम टू सेम आपकी हैं जी, तो ये क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे, ठीक है। इसका जो पहला पद कट जाएगा, ठीक है, जो बचेगा शेष उसको हम कॉमन कर लेंगे। देख सकते हैं क्या कॉमन है इसमें, डेल वाई कॉमन है क्या, हाँ डे देखो दोनों में हमारा del U del Y common है, है कि नहीं है। और आगे और भी देख लीजिए, यहाँ पर देखिए इसमें देखो ये पहला पद इससे ये कट जाएगा तो इसमें भी वही कॉमन है। तो हमने क्या किया, यहाँ से हमने del U del Y common किया तो यहाँ पर ये इस इतना जी आ जाएगा, इतना जी आ जाएगा, ठीक है। इतना आ जाने के पश्चात देख सकते हैं जी आ गया। अब देखो ये इसमें दिख रहे हैं, इसमें देखो ये वाला हमने क्या किया, कॉमन करना है। अब हमें कॉमन करेंगे तो हमारा डेल ये तो पॉजिटिव बनेगा, दिख रहे हैं ये देखो हम कॉमन क्या करने वाले हैं, डेल एक्स डेल वाई, तो यानी इसका दिख रहा है जी काय का है, निगेटिव का है, तो जी निगेटिव किस किस में चला जाएगा, इसमें चला जाएगा, तो हमारा जी इतना बन जाएगा, ठीक है। अब ये बन जाएगा, अब ये जीरो कब होगा, उसने एक कंडीशन दी है जी जीरो मतलब पूरी जीरो आपको सिद्ध करना है, तो कब होगा, जब ये जीरो हो हो जाए। ये जीरो होने का मतलब क्या होता है, आपने ये कंडीशन पढ़ी है किसकी होती है, ये इररोटेशनल की कंडीशंस होती है। इसके प्रीवियस वीडियो मैंने बताया, तो मतलब वही हमने लिखा है इफ मोशन इज क्या है, इररोटेशनल होगी, तो इर मतलब इररोटेशनल होगी तो इसका मतलब ये क्या होगा, हमारा जीरो होगा। जब ये जीरो हो जाएगा तो हमारा पूरा इक्वेशन भी हमारी जीरो हो जाएगी, तो सिद्ध हो गया। तो इतना तो आप समझ गए होंगे। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सवाल में कुछ नहीं है, बस एक बार आप इसको नोट कर लीजिए अच्छे से, फिर आप समझिए, आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या कहता है। अच्छा सवाल है जी, हमने कुछ बोल लिया है इसके जो है, देखिए क्या, the parallel particles of फ्लड मूव सिमेट्रिकल, तो ये सिमेट्रिकल रूप है, अभी हम कराएंगे इसके जस्ट वीडियो जो आएंगे टू मतलब जो उसमें कराएंगे। The particles of moves symmetrical in space with regard to a fixed centre, prove that the equations of continuity is इतनी where u is the velocity of distance, distance r है, ठीक है। तो आपने जो है जब भी आप स्फेरिकल सिमेट्री आपको अभी हमने कराई नहीं, कराई नहीं है, लेकिन आप कराएंगे इसके बाद जो वीडियो आएंगे, ठीक है। तो बी यूनिट हम जानते हैं सिमेट्रिकल आपकी कंडीशन जी होती है, ठीक है। आपको यहाँ पर दिख रहा है वेलोसिटी you दी है, तो आपको कुछ नहीं करना, क्यू बराबर यू रख देना है। तो हमने रख दिया जहाँ क्यू था हमारा वहाँ रख दिया। अब इसको फर्स्ट सेकंड से आपको डिफ्रेंशिएशन कर देना जिस रूप में लाना है। देखो यहाँ पर आर यू को साथ में ले कर चलना है, तो यानी इसको पूरे को फर्स्ट मान लेना है, इसको फर्स्ट, इसको पूरे को सेकंड, बस इसका डिफ्रेंशिएशन कर देना है, बस आपका सिद्ध हो जाएगा। आसान क्वेश्चन था, तो लगाते कैसे है ये हमने बता दिया आपको, ठीक है। आइए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, twenty, twenty one, find the stream line. तो ये तो आप कर लेंगे, है ना, डब्ल्यू जी सब दिए गए हैं तो आप निकाल लीजिएगा स्ट्रीम लाइन जी आपके लिए है, ठीक है। आगे, आगे बढ़ेंगे और the velocity potential of a two dimensional phi बराबर इतना है, यानी इसमें दे दिया आपको फाई बराबर कितना, एक्स वाई और के। तो आपको क्या निकालना है, द स्ट्रीम लाइन्स निकालनी है। जब देखिए हमने बता दिया जब भी फाई दी हो तो आप फाई बराबर जानते हैं, मतलब यू बराबर जानते हैं क्या होता है formula, del phi del x, यही तो होता है यू बराबर डेल फाई डेल एक्स। तो यहाँ से एक बार डिफ्रेंशिएशन कर देंगे तो यू निकल आएगा, है ना। इसी प्रकार से वी निकालेंगे तो minus del phi del y होता है, है ना। इसी प्रकार से हमारा अगला है डब्लू निकालेंगे तो इसमें डब्लू वैसे जीरो हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर है ही नहीं, लेकिन फिर भी जो है फॉर्मूला तो लिख दी, हम आपको हिंट दे रहे हैं, इस टाइप के क्वेश्चंस हमने बहुत करा दिए आप लोगों को, ठीक है। इतना हो गया। अब बस ये इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो आपको यू जैसे आपने एक्स के सापेक्ष करना है तो आपका क्या आ जाएगा, वाई की आ जाएगा माइनस का। इसी प्रकार इसमें रखेंगे तो v बराबर, तो इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो माइनस का क्या आ जाएगा, एक्स की आ जाएगा, इसका आ जाएगा डब्ल्यू बराबर जीरो। जब आपके जीरो जे सब आ गए हैं तो आप जानते हैं स्ट्रीम लाइन के इक्वेशंस क्या होती है, डी एक्स बटे में यू बराबर डी वाई बटे में बी बराबर आगे होता है आपका डी जेड बटे में डब्ल्यू। बस इसमें आप ये वैल्यू रख दीजिए तो डी एक्स बराबर आ जाएगा कितना, भा-, आप भाषा लिख लीजिएगा, माइनस का यू या सॉरी प्लस का यू, फिर सॉरी मान रखना था माइनस का वाई के, ठीक है, और डी वाई का मान रखेंगे, डी वाई का वी का मान कितना दिया माइनस का एक्स के, तो इस ये कितना दिया डी जेड बराबर जीरो। बस पहले आप फर्स्ट, फर्स्ट और सेकंड मेंबर ले लीजिएगा, फिर फर्स्ट एंड थर्ड ले लीजिएगा, कर लेंगे आप सॉल्व। चलिए आगे बढ़ें तो चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है हमारा डिटरमाइन द एक्सीलरेशन. देखो ये भी हमारा एक्सीलरेशन निकालना है, पॉइंट टू वन थ्री और टी बराबर भी वैल्यू दे दी इस पर। इफ़ यदि हमारा यू बराबर इतना, बी बराबर इतना और डब्ल्यू बराबर इतना है, तो देखिए चाहे तो आप अलग अलग करके निकाल लीजिए या फिर आप एक साथ भी निकाल सकते हैं। कैसे, आपका क्यू वेक्टर दिया यू आई के, वी वी जे के एफ और डब्ल्यू के के एफ, इन सब की वैल्यू रख देंगे तो आपका क्यू वेक्टर बन जाएगा, ठीक है। और आप जानते हैं ए वेक्टर का फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है। आप डायरेक्ट नहीं कर दीजिएगा, डायरेक्ट कर देंगे तो फिर नहीं आएगा आंसर, है ना। तो ए वेक्टर आप निकालेंगे तो ये होता है फॉर्मूला। तो जहाँ जहाँ क्यू क्यू दिख रहा है सब में क्या रख देंगे, क्यू रख देंगे सभी जगह पर। देखो इसमें भी हमने क्यू रख दिया, इसमें भी रख दिया, इसमें भी, और फिर अगला पद था उसमें भी, ठीक है। और यू वी के डब्ल्यू के भी मान रख देना है तो रख दिए। <coughs> सॉरी, अब इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे। देख रहे हैं पहला टी के सापेक्ष करना है तो ये जीरो हो जाएगा, इसका वन आएगा यानी आई आएगा, और इसका करेंगे तो माइनस का जी आएगा, तो ये आ गया। बस डिफ्रेंसिएशन है, थोड़ा सब्र से करिएगा। पहले हमने जे जी का ध्यान रखा, इसका करेंगे एक्स के सापेक्ष, तो एक्स के सापेक्ष करेंगे तो देखो इसमें तो है नहीं है, ये जीरो हो जाएगा, इसमें आएगा क्या आएगा, ओनली जेड जे आएगा, क्या आएगा, जेड जे आएगा, और इसमें वाई के आएगा, तो यहाँ पर जेड जे प्लस वाई के, इसी प्रकार से कर लीजिएगा इंटीग्रेशन मतलब डिफ्रेंसिएशन, तो यहाँ तक आ जाएगा। फिर आपको करना क्या है, इसमें जो है आई आई के गुणांक जे जे के गुणांक एक साथ करना। जैसे हम एक बता दें, जैसे आई कैप करना तो आई कैप यहाँ से कॉमन किया तो वन आएगा, इसमें तो वन लिख दिया। वह देखिए आई जहाँ पर दिख जाए, देखो इसमें तो आई है नहीं है तो आई आएगी नहीं। देखिए इसका गुणा जब इसके साथ होगा तो आई का गुणांक बनेगा तो एक्स जेड स्क्वायर, तो वही X Z square I cap हमने कॉमन कर लिया। आई और है, देखो यहाँ पर भी है तो वाई स्क्वायर एक्स आएगा, तो यहाँ पर देखिए X X square Y square. अब जी आई का इसमें भी गुणा होगा तो माइनस का टी जेड और बनेगा टी जेड आई के। तो देखो जी हमने कर ली, इसी प्रकार से आपको सब कर लेना हम, ठीक है। अब जो मान दिए थे आपके two one three and T point G five, तो ये मान आपको उठा करके इसमें रख देना इनकी जगह पे, तो आपका सिंपल जो तुरंत आ जाएगा ए वेक्टर आपका जी, ठीक है। यदि कंपोनेंट्स पूछे होते, जैसे कंपोनेंट्स पूछे तो हमारा ए एक्स का मान हो गया कितना, नाइनटीन दशमलव फाइव। अब इसमें आपको यूनिट भी दिए गए हैं सेकंड और वो है ना, तो इसका आप मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। इसी प्रकार से ए वाई जी हो जाएगा, ए जेड जी हो जाएगा, ठीक है। कंपोनेंट्स निकल आएंगे। अब देखते हैं ट्वेंटी फोर क्वेश्चन क्या कहता है। ये भी अच्छा सवाल जी हमने एक रूप में करवा दिया, लेकिन आप जो है फिर इसको भी करके चलना है। कैसे, यहाँ पर समझिएगा। देखिए सो डेट आपको सिद्ध करना है द एलिप्सॉइड इतना है, मतलब ये इस रूप में समीकरण के रूप में दिया गया है, is a possible in boundary surface liquid, यानी हमें पॉसिबिलिटी चेक करनी है। सबसे पहले हमने क्या बताया, इसको सबसे पहले आपको एफ बना लेना है, फिर पॉसिबल की कंडीशन दिखाने के लिए आपको ये क्वेश्चंस लेनी है, फर्स्ट और सेकंड को ले लेना है। अब हमें जो मान निकालना हमें चाहिए डेल एफ डेल एक्स का, डेल मतलब इन सब के मान चाहिए, तो डिफ्रेंसिएशन कर देंगे इस फर्स्ट का।
तो डेल एफ डेल एक्स निकालेंगे तो इसका ही होगा तो टू एक्स, बाकी सब जीरो हो जाएंगे। इस डेल एफ डेल वाई तो ये तो कांस्टेंट रहेगा तो के टी एन लिख दिया, और यहाँ टू वाई हमारा हो गया बी स्क्वायर बटे में। इसी प्रकार जेड का अब हमने निकाला डेल एफ डेल टी का, तो देख सकते हैं टी यहाँ पर बटे में ये ऊपर जाएगा तो माइनस का टू एन बाहर कर ले होगा और नीचे जा फिर मतलब एक घात क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है, बटे में वृद्धि होगी हमारी, ठीक है। ये डिफ्रेंसिएशन होगा इसका हमने ये कर लिया। अब ये वैल्यूज हमने दोनों ही यहाँ पर सब्सिट्यूट कर दी हैं ऐसे, ठीक है। अब हमने क्या किया, हमने बताया था तरीका, आपको क्या बताया था यहाँ पर तरीका, यदि आपने प्रीवियस वीडियो देखे हुए हैं तो आपने क्या, मैंने क्या बताया था कि यू जो है आपका, यू का जितना गुणांक होता है उसको, उसको आपको कॉमन कर लेना। तो जी हमने कॉमन कर लिया तो यहाँ बचेगा सिर्फ यू, और देखिए एक्स वाला पद और कौन सा है, देखिए वो एक्स वाला जे है, तो इसमें देखो एक टी एक्स्ट्रा तो एक टी आ जाएगी इसमें बटे में, और देख रहे हैं यहाँ एन भी है और एक एक्स बचेगा तो एक एक्स बचा, ठीक है। इसी प्रकार बी का कॉमन कर लेंगे इसी प्रकार। देखिए पूरा जीरो होने, होने के लिए आपको किसको जीरो करना पड़ेगा, इसको जीरो, इसको जीरो और इसको जीरो, तभी सेटिस्फाई होगी कंडीशन। तो वही हमने लिखा है यहाँ कि इक्वेशन जो सेकंड है सेटिस्फाई if है we take, यदि हम इनको जीरो ले लेंगे तब सेटिस्फाई हो जाएगी दूसरी क्वेश्चन। तो हमने ये लिया, अब ये आ गई हमारी। अब हमें चाहिए, चूंकि हमें पॉसिबिलिटी चेक करनी है तो आप पॉसिबिलिटी का इक्वेशन जानते हैं, del U del X del V del Y del V del W del Z, ये होता है। तो इसके लिए आपको ये डिफ्रेंसिएशन कर देना है, इनका कर देंगे आप तो जी आ जाएगा, और बस यहाँ सब्सिट्यूट कर देना है और फिर आपका जो जीरो आ जाएगा। तो हेंस कह सकते हैं you we are satisfy है, तो हम कह सकते हैं कि ये बाउंड्री सरफेस रख रहा है, ठीक है। तो हमने इतने क्वेश्चंस कर लिए, आइए देखते हैं लास्ट क्वेश्चन जी जो जी, और आप जी आपको थोड़ा मेहनत करनी है, इस सवाल को लगाइएगा, यदि नहीं आता है तो आप हम जो है नेक्स्ट वीडियो में तो आपको दे ही देंगे, कमेंट कीजिएगा। So that the variable ellipsoid, यानी आपका ये इस प्रकार से दिया गया है, इज पॉसिबल, आपको पॉसिबिलिटी दिखानी है, ठीक है। Prove that the equations of continuity satisfy, तो कुछ नहीं है जी, फालतू की भाषा लिखी, यानी आपको पॉसिबिलिटी चेक करनी है और कुछ नहीं करना है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, आपने एक क्वेश्चन देख लिए, सबसे पहले आप किसको वन के बराबर मानेंगे, ठीक है, फिर उसका डिफ्रेंसिएशन करना बहुत ही संभल के, किसके करना है, बहुत संभल से करना है। पहला तो डेल एक्स किसके सापेक्ष होगा तो तुरंत हो जाएगा, इसका भी तुरंत हो जाएगा, मतलब उसका, लेकिन टी के सापेक्ष जब करो तो बहुत ही संभल के करना है। देख रहे हैं यहाँ ये हो फर्स्ट और सेकंड से करना है, यानी कैसे करेंगे, चाहे आप अंश बटे हर से फॉर्मूले वाले से कर लेना, चाहे जिससे कर लेना, चलिए कोई बात नहीं, यदि आप कोशिश करिएगा पहले, जितनी आप कोशिश करेंगे उतना आपको कॉन्फिडेंस आएगा, ठीक है। इसको हम जो है नेक्स्ट वीडियो में रख लेंगे यदि ये नहीं बनता है आप लोगों को तो, ठीक है। मिलते हैं फिर और नेक्स्ट वीडियो में, उसके तीन वीडियो और आने वाले हैं इसके, हमारा जो चैप्टर ये कंप्लीट हो जाएगा, इससे आगे आपको कुछ नहीं पढ़ना है, ठीक है जी, हमने कह दिया, ठीक है। चलिए देखते हैं फिर, thank you.